Hello dear, welcome to key to success Jay. तो दोस्तों आज हम एक ज़बरदस्त सीरीज आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, ठीक। देखिए इस वीडियो में हम सीखेंगे ईच का प्रयोग, ठीक। ईच का हम पोस्टमार्टम किए हुए हैं, ठीक। मतलब कि ईच का जितना भी यूज संभव हो सकता है हम पूरा इसमें डिस्कस किए हैं। और पहली बात ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ईच एवरी से कई बार क्वेश्चन आ जाता है, ठीक। इस बार सीजीएल में भी तीन से चार क्वेश्चन मुझे देखने को मिला था, ठीक। तो इसको सीखना बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए हम यहाँ पे आज हम ईच का पोस्टमार्टम करेंगे, ठीक। और यहाँ पे मेरा स्कोर आप देख सकते हैं सैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो बाई पचास, पचास में से, ठीक। और बात करेंगे तो इसका हम आंसर की भी डाल दिए कि मेरा कौन सा क्वेश्चन गलत हुआ था। अगर आप इसका प्रूफ देखना चाहते हैं तो इसी चैनल पे आप जाएंगे ऊपर वीडियोज में तो आपको मिल जाएगा, ठीक, आंसर की का आंसर वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक। और अगर चाहते हैं कि आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करें तो key to success jay, वहाँ पर हम पीडीएफ डाल देते हैं, ठीक। key to success jay नाम का जो मतलब जो चैनल का नाम है ना वही नाम है, मतलब आप टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक। तो बिना टाइम वेस्ट किए आज ही क्लास हम स्टार्ट करें। देखिए अब हम स्टार्ट करते हैं। ईच क्या है, तो ईच है डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड है। ये क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड है। और डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड जो है वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन और डिस्ट्रीब्यूटिव adjective. तो each either neither, each either neither, ये दोनों क्या है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन भी है और डिस्ट्रीब्यूटिव adjective है, ठीक, जो कि डिटरमाइनर का एक पार्ट होता है। तो इसको हम बताएंगे कि ये कब प्रोनाउन का काम करता है और ये कब adjective का काम करता है। बिना जब तक सेंटेंस में इसका यूज नहीं देखेंगे तब तक हम नहीं कह सकते हैं कि ये प्रोनाउन है या adjective है, ठीक। तो हम आगे हम देखते हैं। देखिए use of each, ईच का कंसेप्ट कहता है कि ईच एक सिंगुलर वर्ड है और सिंगुलर वर्ड डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड भी है, तो नाम से ही स्पष्ट है डिस्ट्रीब्यूटिव वर्ड एक सिंगुलर वर्ड होगा, ठीक। अब इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है टू और मोर लेकिन वन बाय वन। कहने का मतलब यह हुआ कि दो या ज़्यादा में से हर एक, दो या ज़्यादा में से हर एक, यानी प्रेजेंट्स करेगा प्लूरल को, लेकिन वर्ड कैसा है, सिंगुलर है। तो एग्जाम्पल के माध्यम से आपको और ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक। देखते हैं, देखिए यहाँ पे हम समझते हैं, मान लीजिए कि यहाँ पे थर्टी गर्ल्स है, कितना, तीस गर्ल्स है, तो इसको हम समझते हैं। तो या ऐसे अगर बोलेंगे all the girls have come, इसका मतलब क्या हुआ, ऑल यहाँ पे क्या है तो प्लूरल है, क्या है, प्लूरल है, तो वर्ब कैसा आएगा, प्लूरल आएगा। तो ऑल द गर्ल्स हैव, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि तीस का तीस गर्ल्स जो है आए हुए हैं, ठीक, इसका मतलब ये हुआ, ठीक। अब दूसरा मीनिंग को हम समझते हैं। दूसरा मीनिंग कह रहा है कि वन गर्ल हैज़ कम, तो इसमें ये कह रहा है कि तीस में से कितना गर्ल्स आए हुए हैं, एक, तो यहाँ पे ये क्या है, सिंगुलर है, तो वर्ब कैसा आएगा, सिंगुलर, ठीक। अब देखिए ईच के बारे में समझते हैं। ईच गर्ल हैज़ कम, ठीक, ईच गर्ल हैज़ कम का मतलब ये हुआ कि ईच, ईच का मतलब क्या, वन बाय वन, एक एक करके जो है तीसों गर्ल्स जो है आए हुए हैं, ठीक, थर्टी का थर्टी गर्ल्स आए हुए हैं। तो ये ईच क्या दिखाता है, मतलब वन बाय वन करके प्रत्येक को दिखाता है। तो जब ये वन बाय वन करके प्रत्येक को दिखाएगा तो नेचर से तो सिंगुलर ही हुआ, तो ये वन बाय वन आएगा मान लीजिए, तो सिंगुलर के तौर पे ही हम यूज करेंगे ये ईच। इसीलिए ईच जो है है सिंगुलर, लेकिन रिप्रेजेंट्स करता है प्लुरल, एक एक करके ज़्यादा को दिखाता है, एक एक करके ज़्यादा को दिखाता है। दिखा दिया कि ईच गर्ल हैज कम, यानी कि प्रत्येक लड़की आई है, लेकिन एक एक करके आई है, इसीलिए यहाँ पे ईच गर्ल के साथ हैज का प्रयोग होता है। देखिए ये था प्रूफ इसका, ठीक। तो रूल रट्टेबाजी आज ही छोड़ दे, रूल से कुछ नहीं होने वाला, ठीक। आप कंसेप्चुअल समझेंगे हर चीज़ों को तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। देखिए ईच को और डिटेल से समझते हैं, ये इसका कंसेप्ट है पूरा। हम पहले एग्जाम्पल के माध्यम से समझने का प्रयास करें। एग्जाम्पल क्या कहता है, देखिए पहला सेंटेंस है each boy is doing his work. तो ईच का मतलब क्या होता है, प्रत्येक, लेकिन ईच क्या दिखाता है, एक एक करके प्रत्येक को। तो each boy is doing his work, इसका मतलब ये हुआ कि प्रत्येक लड़का जो है अपना काम कर रहा है, ठीक। तो यहाँ बिल्कुल सही है, क्यों? क्योंकि ईच एक एक करके कर रहा है, तो यहाँ पे ईच बॉय के साथ क्या आएगा, ईच आएगा, ठीक। क्यों? क्योंकि ईच है तो सिंगुलर, लेकिन रिप्रेजेंट करता है प्लुरल को, यानी कि सिंगुलर है, एक एक करके ज़्यादा को दिखाता है। जब एक एक करके दिखाता है तो यहाँ पे ईच ही आएगा, ठीक, आर नहीं आएगा, तो यह बिल्कुल सही है। दूसरा सेंटेंस देखिए, ईच बॉयज, ईच बॉय, जब ईच दिखाता है एक एक करके तो यहाँ पे बॉयज आने की नीड ही नहीं है। ईच बॉयज क्यों आएगा, ईच शब्द ही है, एक एक करके दिखाएगा, तो बॉयज यहाँ पे कर जाएगा, ईच बॉय आएगा एक एक करके, ठीक। आर तो कभी नहीं आएगा, एक बॉय आएगा, एक बॉय आकर काम करेगा पहले, तब एक एक करके करेगा, तो यहाँ पे आर भी नहीं आएगा, तो ये भी यहाँ ये भी गलत, ठीक, ये गलत हो जाएगा पूरा का पूरा सेंटेंस है, ठीक। अब इसको देखिए, इसका जो कंसेप्ट बना, ये क्या कंसेप्ट बना, कंसेप्ट देख लेते हैं। तो इसका कंसेप्ट ये बना कि ओवरऑल जो इसका कंसेप्ट था, देखिए ईच, ईच के बाद हमेशा सिंगुलर नाउन ही आता है, ठीक, और प्लुरल नाउन नहीं आता, इसको काट दीजिए। और देखिए सिंगुलर और प्लुरल वर्ब में कैसा, तो हमेशा वर्ब सिंगुलर ही आएगा, वर्ब प्लुरल नहीं आएगा, कि ईच जो है प्रत्येक को दिखाता है एक एक करके, तो इसलिए यहाँ पे सिंगुलर वर्ब ही आएगा, ठीक। पोजीशन की बात करेंगे तो पोजीशन भी सिंगुलर ही आएगा, प्लुरल नहीं आएगा, ठीक। ये इसका कंसेप्ट तैयार हो गया, ईच का पहला यहाँ पे कंसेप्ट हम तैयार कर दिए, ठीक। अब देखिए, अब और एग्जाम्पल से हम और कंसेप्ट तैयार करने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए देखिए I have ten friends and each is are ready to help you. इसका मतलब ये हुआ कि मेरे पास दस दोस्त हैं और प्रत्येक मेरा मदद करने को रेडी है, तो एक एक करके, ठीक। तो यहाँ पे ईच का मतलब होता है एक एक करके, तो ईच यहाँ पे सही होगा, ठीक, ईच आर कर जाएगा, ठीक। दूसरा सेंटेंस बिल्कुल अलग है, देखिए each of the girls is या आर डूइंग हर वर्क. यहाँ पे देखिए इसका मतलब ये हुआ कि लड़कियों में से प्रत्येक, ठीक, अपना काम कर रही है, इसका मतलब ये हुआ। देखिए तो ईच यहाँ पे ऑफ जो आ गया, तो ऑफ क्या दिखाता है, सिलेक्शन, यानी कि ज़्यादा में से हम सिलेक्शन करेंगे कि लड़कियों में से प्रत्येक, तो यहाँ पे ईच ऑफ का हमेशा प्लुरल नाउन बिल्कुल सही है, ठीक। ऑफ द गर्ल्स आना ही आना है ना, क्योंकि हम जो सब सिलेक्ट करेंगे किसी को, तो ईच मतलब क्या, प्रत्येक, ज़्यादा में से प्रत्येक, क्योंकि हम एक में से प्रत्येक तो हम बोल नहीं सकते हैं।
एक से ज़्यादा ही होगा। तो जब एक से ज़्यादा होगा तो हम गर्ल्स बोलेंगे ऑफ द गर्ल्स, यानी, यानी कि लड़कियों में से प्रत्येक, लड़कियों में से क्या, तो प्रत्येक, इज या आर डूइंग हर वर्क। तो यहाँ पे सर इज होगा, क्यों? अब देखिए इसको समझना क्यों, देखिए ईच ऑफ है, ऑफ के बाद ऑफ क्या है, एक प्रीपोजिशन है, तो प्रीपोजिशन के बाद हमेशा क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है। तो प्रीपोजिशन अपना ऑब्जेक्ट लेता है, ठीक, ये हम प्रीपोजिशन में पढ़ाएंगे। तो प्रीपोजिशन के बाद जो आया हुआ है द गर्ल्स ऑफ, ये द गर्ल्स क्या है, इस ऑफ का जो है ऑब्जेक्ट है, तो ऑफ का ऑब्जेक्ट हो गया द गर्ल्स, ठीक। तो यहाँ पे द गर्ल्स के अनुसार वर्ब क्यों आएगा, सेंटेंस में जो वर्ब आता है वो सब्जेक्ट के अनुसार आता है और ईच है मेरा सब्जेक्ट, तो ईच का मतलब होता है प्रत्येक, लेकिन एक एक करके, तो यहाँ पे ईच आएगा इसीलिए। और द गर्ल्स क्या है, जो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के अनुसार कभी भी वर्ब नहीं आता है, ठीक। तो यहाँ पे इसलिए इज सही होगा, ठीक। तो आज से पहले जो आप रटे थे कि ईच ऑफ के बाद जो प्लुरल नाउन आता है, आइदर ऑफ के बाद आता है प्लुरल नाउन, नाइदर ऑफ के बाद आता है प्लुरल नाउन, फिर भी वहाँ पे सिंगुलर वर्ब क्यों आता है, क्योंकि इसका रीजन यही है कि जो भी प्रीपोजिशन है वो अपना ऑब्जेक्ट लेता है, प्रीपोजिशन के बाद जस्ट उसका ऑब्जेक्ट होता है, तो वहाँ पे ऑब्जेक्ट के अनुसार कभी भी वर्ब नहीं आएगा। जैसे एक सेंटेंस हम लेते हैं, देखिए यहाँ पे सेंटेंस लिखते हैं, सेंटेंस हम समझाते हैं आपको। देखिए हमने कहा राम एलोंग विथ, ठीक, राम, ठीक, एलोंग विद, ठीक, यहाँ पे आप लिख देंगे कि राम एलोंग विद और यहाँ पे हिज पेरेंट्स हम कर देंगे, ठीक, हिज पेरेंट्स। तो अब यहाँ पे इस सेंटेंस को सोचें कि यहाँ पे हिज अगर पेरेंट्स है तो Ram's along with his parents is coming या आर कमिंग। देखिए अब बोलेंगे हिज पेरेंट्स है तो आर कमिंग होना चाहिए, नहीं है। देखिए मैन सब्जेक्ट तो ये हो गया, एलोंग विद क्या है, एलोंग विद के बाद ये इसका जस्ट बता रहा है कि विद उसके साथ साथ उसके पेरेंट्स भी, लेकिन विद ये प्रीपोजिशन के बाद हमेशा उसका ऑब्जेक्ट आता है, बार बार कह रहे हैं ऑब्जेक्ट आता है, तो इसके अनुसार कभी वर्ब नहीं आता है। यही बच्चा रट के बैठा होता है कि ऐसा होता है, ऐसा कभी नहीं होता, ठीक। तो यहाँ पे जो है राम के अनुसार क्या इज आएगा, ठीक, तो इसीलिए हम यहाँ पे समझाने का प्रयास करें। तो इसका कंसेप्ट क्या तैयार होगा, इसको कंसेप्ट को हम देख लेते हैं। देखिए इसका कंसेप्ट ये तैयार होगा कि ईच ऑफ के बाद हमेशा क्या आएगा, हमेशा प्लुरल नाउन आएगा, ठीक, प्लुरल प्रोनाउन आएगा, ठीक, और यहाँ पे सिंगुलर वर्ब आएगा, बिल्कुल ठीक है, और सिंगुलर पोजीशन भी आएगा। यहाँ पे प्लुरल पोजीशन नहीं करे, यहाँ पे अगर अगर डायरेक्ट ईच आता तो ईच के बाद हमेशा सिंगुलर नाउन ही आता है, क्योंकि यहाँ पे कोई सिलेक्शन का काम होता नहीं है, सिर्फ एक को एक एक करके मुझे दिखाना होता है, तो यहाँ पे हमेशा ईच के बाद सिंगुलर नाउन आएगा, ठीक। यहाँ पे हमेशा सिंगुलर वर्ब तो आता ही है और पोजीशन तो सिंगुलर आएगा, लेकिन ये जो है दूसरे वाले सेंटेंस में देखिए इसमें क्या है, तो प्लुरल नाउन आएगा, क्यों? क्योंकि ऑफ के वजह से ऑफ क्या करेगा, तो ऑफ के बारे में सिलेक्ट करना पड़ेगा ज़्यादा में से प्रत्येक, ठीक। और यहाँ क्योंकि हम प्रत्येक बोले रहे हैं तो प्रत्येक का मतलब हुआ कि एक से अधिक होगा, इसलिए मुझे यहाँ पे प्लुरल नाउन लगाना पड़ा। नाउन या प्रोनाउन लगाएंगे प्लुरल, ठीक, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे सिंगुलर पोजीशन लगाएंगे, क्योंकि ईच के हिसाब से ये आएगा, ठीक। तो देखिए इसकी पार्ट ऑफ स्पीच को हम समझने का प्रयास करते हैं। तो ईच यहाँ पे क्या है, ईच यहाँ पे नॉन प्रोनाउन के लिए आया हुआ है, और यहाँ पे ईच के बाद सिंगुलर नाउन जब भी आएगा और ये तो प्लुरल कट जाएगा, ठीक, यहाँ पे सिंगुलर वर्ब भी आएगा, ठीक, पहली बात, और यहाँ पे पोजीशन भी आएगा सिंगुलर ही हमेशा, ठीक। तो ईच यहाँ पे क्या है, each boy, each boy is doing his work का मतलब होता है कि प्रत्येक लड़के जो अपना काम कर रहे हैं एक एक करके। तो पहले यहाँ ईच है, यहाँ पे adjective का काम, यहाँ पे ईच क्या है, adjective है, डिटरमाइनर इसको कहते हैं, ठीक। और दूसरा में है ईच, ये सिलेक्शन में काम कर रहा है, तो ऑफ के बाद क्या आया है, ऑफ के बाद उसका ऑब्जेक्ट आया है, ठीक, प्लूरल नाउन या प्रोनाउन, तो ये पूरा का पूरा एक साथ हो गया, लेकिन ईच के अनुसार ही वर्ब आएगा। तो देखिए अब सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट हमेशा क्या होता है, सब्जेक्ट हमेशा जो है वो नाउन या प्रोनाउन ही हो सकता है। आप ये चीज़ याद रखिए कि दुनिया में कोई भी सब्जेक्ट जो होगा वो या तो नाउन होगा या तो प्रोनाउन होगा, और नाउन या प्रोनाउन के अलावा कोई भी पार्ट ऑफ स्पीच सब्जेक्ट नहीं हो सकता। तो यहाँ पे ऑफ के बाद इसका ऑब्जेक्ट आया हुआ है, तो यहाँ पे मेन सेंटेंस का सब्जेक्ट ईच ही है, इसके अनुसार वर्ब आएगा, तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट का काम करेगा वो प्रोनाउन ही हो सकता है, कभी adjective नहीं होगा, ठीक। तो दूसरा में जो ईच है ये क्या है, ये ईच ऑफ आगे जो प्लूरल नाउन आएगा सिलेक्शन का जहाँ पे काम होता है वो ईच क्या होता है, तो एक तरह से वो होता है प्रोनाउन। अब ये कैसे प्रोनाउन हुआ, देखिए ईच ऑफ यहाँ पे है गर्ल्स, तो मान लीजिए गर्ल्स का मतलब क्या होगा, गर्ल्स में से प्रत्येक, तो इस गर्ल्स के स्थान पे ईच बोल रहा है, कौन सा ईच, गर्ल्स में से प्रत्येक, तो गर्ल्स का ही एक नाम हुआ, गर्ल्स नाउन था उसको रिप्रेजेंट ईच से कर रहा है, तो यहाँ पे ये इसलिए प्रोनाउन हुआ, ठीक। और पहली सेंटेंस में था ईच, मतलब ईच के बाद डायरेक्ट नाउन आ रहा था ईच बॉय, तो यहाँ पे पूरा का पूरा क्या है सब्जेक्ट है, ठीक, ईच बॉय, तो बॉय इसमें नाउन है और ईच इसका adjective है, ठीक, ऐसे आप समझे, ठीक, पार्ट ऑफ स्पीच भी क्लियर हुआ। अब आगे देखते हैं, अगला कंसेप्ट है, देखिए each of them dot dot dot, यहाँ देखिए अगर ईच ऑफ देम आ जाए तो यहाँ पे हम पोजीशन क्या लगाएंगे, देखिए अब आपको कुछ नहीं समझना है, ईच ऑफ देम कुछ भी रहे, यहाँ पे ऑफ के बाद उसका ऑब्जेक्ट ही आता है, तो ये तो इसका ऑब्जेक्ट ले लेगा, तो देम क्या है, इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, इस देम से मुझे कोई लेना देना है ही नहीं, हम ईच के अनुसार पोजीशन लेंगे, तो ईच क्या है, सिंगुलर है, तो ज़्यादा प्रायोरिटी इसको हम हिज को देंगे, ठीक, ये ज़्यादा सही होगा। और अगर हिज, अब दू-, दूसरी प्रायोरिटी हम किसको देंगे, हर को देंगे, ठीक, और सबसे कम प्रायोरिटी इसको देंगे। ऐसा क्यों, देखिए ईच ऑफ देम, देम कौन होगा, कोई ना कोई तो पर्सन ही होगा, पर्सन में आप वो गर्ल्स भी हो सकता है, बॉय भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे तो रिप्रेजेंट्स नहीं किया गया कि वो गर्ल्स या देम में तो सब आ जाएगा। तो अगर इस तरह का कंफ्यूजिंग सेंटेंस रहे ईच के साथ देम आ जाए तो ज़्यादा प्रायोरिटी हम हिज को देंगे, सेकेंड नंबर पे हर पे, हर पे जाएंगे और तीसरे नंबर पे इट्स पे जाएंगे, ठीक। अब हमको देखना है इट्स यहाँ पे I T S, ये वाला एस हो जाएगा, यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग एरर है, ठीक, यहाँ पे ये वाला I T S होता है, आई, ठीक, ये होता है, ठीक, समझ लीजिएगा आप। अब बाकी देखते हैं, तो यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, एग्जाम्पल के माध्यम से और आपको स्पष्ट करने का हम प्रयास करते हैं। देखिए एग्जाम्पल क्या है, ईच ऑफ देम, ईच या आर, तो each of them, of them से मुझे मतलब नहीं है, ये ऑफ देम क्या है, ऑफ का, ऑफ का ही ऑब्जेक्ट देम है, तो इससे मुझे मतलब है ही नहीं, ईच होगा बिल्कुल, क्योंकि ईच क्या है यहाँ पे प्रोनाउन का काम कर रहा है, ठीक, ये प्रोनाउन है, तो ये इसके अनुसार क्या वर्ब आएगा, ईच आएगा, ठीक, ये आर कट जाएगा, ठीक। आगे हिज हर इट्स, तो इसमें क्या हम हिज में ही मारेंगे, ठीक, यहाँ भी I T S it's ये वाला होगा, ठीक, तो देयर का कोई स्थान नहीं है, क्यों, क्योंकि ईच हमेशा सिंगुलर, अ, सब्जेक्ट होता है, तो इसके अनुसार देयर तो पहले कट जाएगा, ठीक, और आपको हम शुरू से ही बताते आ रहे हैं, तो यहाँ पे हिज ज़्यादा प्रायोरिटी में होगा और हर सेकेंड नंबर पे और it, it third number पे, ठीक, यही होता है। आगे देखिए each of should do dash work on time, अगर ऐसा रहे कि सर यू, यू का जो पोजीशन होगा योर होता है, तो सर योर तो हमेशा सिंगुलर ही होता है, योर, ठीक, तो यहाँ पे योर बिल्कुल परफेक्ट होगा, तो each of you should, uh, do your work on time बोल सकते हैं, बिल्कुल ये ठीक है। तो ईच ऑफ यू में हमेशा your position ही आता है, पोजीशन की बात करें तो। और लास्ट वाला है ईच ऑफ अस आ जाए तो देखिए अब अस के हिसाब से अब अस के हिसाब से हम पोजीशन खोजने का प्रयास करते हैं, पोजीशन क्या आएगा, तो ईच ऑफ अस, देखिए इस ऑफ अस से मुझे मतलब नहीं है, हम बार बार आपको कह रहे हैं कि इस ऑफ अस से मुझे मतलब नहीं है। कई स्टूडेंट ये सोचेगा कि यहाँ पे अस है तो यहाँ पे मुझे तो पोजीशन कैसा प्लूरल आना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। ऑफ के बाद इसका ऑब्जेक्ट आया हुआ है, ठीक। जब ये ऑब्जेक्ट है अस तो हमको सिर्फ इस ईच के हिसाब से देखना है, ईच क्या है, प्रोनाउन है जो कि सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो सिंगुलर सब्जेक्ट में हम क्या करते हैं, सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी हिज को देंगे, तीन बार सही, इसके बाद हर को, इसके बाद इट्स को, ठीक। देयर का कोई स्थान, देयर का कोई, क्योंकि हम हिज को ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि ईच ऑफ अस, अस मतलब क्या, कोई पर्सन आ रहा है, तो यहाँ पे अस जो होता है मतलब हम लोगों में से कोई भी आ सकता है, ठीक, या तो महिला होगा, पुरुष हो सकता है, ठीक, या कुछ भी हो सकता है, ठीक। यहाँ पे हिज, ठीक, ही ज़्यादा प्रायोरिटी में आएगा, हर सेकेंड नंबर पे और इट्स थर्ड नंबर पे करना है, ठीक।
अब इसको देखते हैं, each of us should go there. देखिए प्रत्येक को वहाँ जाना चाहिए, इसका मतलब क्या होगा, मतलब हम में से प्रत्येक को, मतलब एक एक करके। यहाँ पे तो ईच क्या है, यहाँ पे ईच बिल्कुल प्रोनाउन का काम कर रहा है, ईच ऑफ अस हम लोगों में से प्रत्येक को, तो ऑफ के बाद सिलेक्शन कर रहा है, और ऑफ के बाद यानी कि प्रीपोजिशन अपने बाद क्या लेता है, हमेशा प्रीपोजिशन जो है अपने बाद वो ऑब्जेक्ट ही लेता है, और ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, एक नाउन या प्रोनाउन ही हो सकता है, ठीक। तो यहाँ पे ऑफ अस है, यहाँ पे इसका क्या है, ऑब्जेक्ट है, ठीक। आगे देखिए शड गो देयर, तो इस ईच के हिसाब से शड आएगा, यहाँ पे ईच क्या प्रोनाउन है, और each one of us should go there. यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे जो है वन, वन क्या है तो एक नाउन है, ठीक। तो यहाँ पे ऑफ तो आगे आ गया, तो यहाँ पे ईच जो है इस वन के लिए आया है ईच वन ऑफ अस, यहाँ पे ये जो है डिटरमाइनर जिसे हम adjective के नाम से जानते हैं, ठीक। तो यहाँ पे पूरा क्लियर हुआ। तो इसी के साथ ईच का जो पूरा कंसेप्ट था हम आपको एक साथ देने का प्रयास किए, ठीक। इन द सेम वे हम एवरी का भी प्रयोग बहुत जल्दी लाएंगे, ठीक। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी हम आगे वीडियो बना पाएंगे, ठीक। तो इसी के साथ हम आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।